गुड मॉनिंग तेन क्लास कलम्बर अपने चेप्टर पूरा किया है भारत में राष्ट्रवाद तो आज हम उसके कोशन आंसर लेके चलते हैं फर्स कोशन शॉर्ट नोस बना लिए आपने तो यह एक्ससाइस के फर्स चेप्टर है फर्स कोशन आंसर है इसमें है कि उपनिवेशों में राष्ट्रवाद के उदर Soyrad की प्रक्रिया उपनिवेशवाद विरोधी आंधुलन से जुड़ी हुई क्यों थी अपनिवेश आप जानते हैं कि जब क्यों किसी के अधीन होता है तो वो उपनिवेश है तो जब ब्रिटिस सामराजी चल रहा था यहां पर तो जब लोगों में राष्टवाद की भावना आने लगी तो उनका पहला प्रदेशन उनके विरोध में आंदोलन करना क्यों था ये इसका मतलब है तो अगर आप चाहें तो इसको अपनी मन से भी पॉइंट्स में लिख सकते हैं और ऐसे भी लग सकते हैं वैसे एड़वाइस दी रहीगी कि आप इसको heading wise जो paragraph है इसको heading में convert करके अपनी मन से बनाएंगे ठीक है तो सबसे पहला कारण ये था कि जितने भी लोंग थे उनमें क्या थी उत्पीणर और दमन के शिकार हो गए थी यानि कि इतना जादा जो सोशन है वो हो रहा था भारतियों का तो एक जब भी बहुत जादा विद्रो होने लग जाए तो एकना एक बार करांती जो होती ही है ठीक है और इन सब को करना एक एकता को पूरे देश में फैलाने के लिए आपसी एकता का होना बहुत ही ज़रूरी था ठीक है और अगर देखें अगर राष्टिवाद को देखें तो ये सब के अपना-पना हिद था यानि कि ऐसा नहीं है कि केवल सारे लोग क्या चाह रहे थे कि भारत की ही आजादी हो जाए या भारत एक अच्छा देश बन जाए सब की राष्टिवाद का मतलब अपने अपने स्तर पर अलग लग था ठीक है पर सभी एक साथ मिलकर काम करने लगे तो और अपनी जो नीजी समस्याएं हैं उन्हें उन्होंने दूर रख के संपूर्ण राष्टि के बारे मे सोचा तो इस वज़े से आजादी जो है हमें मिल पाई ठीक है तो ये आपका ये रहा कुशन अगर फिर से कह रही हूं अगर ये जो पेराग्राफ में लिखा हुआ है इसको आप हेडिंग वाइस भी कर सकते हैं वो ज़्यादा बेटर रहेगा आपकी एक्जाम्स के लिए इसके याद करने के लिए ठीक है दूसरा है पहले विश्विद ने भारत में राष्टी अंदोलन के विकास में किस प्रकार योगदान दिया पहला विश्विद दुआ उनिस सो चौदे से अठारा तक याद रहेगा आपको ये तो इसमें राष्टी अंदोलन में क्या ठीक है दूसरा अगर बात करें कि अंग्रेजों से बिना पूछी इन्होंने क्या किया था अपने अपने समो बना लिये थे तो एक काम ये भी हुआ कि देश में जितने भी भारती राष्ट वादिता चाहते थे वो एक साथ हो गए और इससे अंग्रेज जो है थोड़ा पर ठीक है तो इसमें क्या था सबसे पहली बात की इस महायुद्ध में जो मुस्लिम विशेशकर थे लीग के लोंग थे वो अंग्रेजों के विरुद्ध हो गए थे और तब ही उन्होंने हम सब के साथ मिलकर इस आजादी में अपना योगदान दिया था तो ये कुछ पॉइं 1919 में बनाया गया जब बहुत सारे अंदुलन चल रहे थे तो इस समय किसी को भी अपनी बात रखने का या समू में खड़े होनी की ऐसी कोई भी परमिशन नहीं थी बिना किसी कारण वश लोगों को जेल में डाल दिया जाता था और उन पर एक्ट लगाया जाता था तो ये मनमानी हो रही थी अराजकता हो रही थी ठीक है अपनी बात कहने की आजादी नहीं थी और जैसा भी कानून बने उससे को भारती को फॉलो करना पड़ा था तो ये और ये पूरा जो कानून है एक्ट है रोलर एक्ट इसका एक ही कारण था कि ये जो राष्टे संग्राम चल रही हैं गादी जी के द्वारा और अन्य लोगों के द्वारा इस सब को दबा देना ठीक है तो ये कुछ कारण थी रोलर एक्ट के विरोध में अगर आपको इससे जादा बहतर लगते हैं कोई कारण तो आप उन्हें भी एड़ कर सकते हैं ठीक है नेक्स है गादी जी ने हमेशा आहिंसा रही तो ये जो हिंसा हुई उससे गादी जी परिशान हो गए उन्होंने लोगों से कहा कि शांत रहें ठीक है और इसी सोच पर उन्होंने ये जो आंदोलन था वो वापस ले लिया था ये आप पढ़ सकते हैं और लिग भी सकते हैं इसको फिर आपसे है, वो जरूर ही सफल होता है ठीक है तो यही विचार गादीची ने भी अपने अंदर लिया उन्होंने कहा कि सत्य की सकती पर आगर आगरह किया जायेगा तो सत्य की खोज पर जोड़ दिया जा सकता है ठीक है, प्रतिशोदिया बदले की भावना के बिना भी संगाश क suspic Yeah जाता है असा नहीं कि हमें प्रतिशोधी करना है या फिर उनसे बदला ही लेना है इन सब विचारों से उपर उटके भी हम संगष कर सकते हैं और किसी भी संगष को कि भी परिशानी को वह सुलजानी का अई हिंसावादी भी तरीका होता है ऐसा नहीं कि आप हिंसा ही करें और चीज के लिए ठीक है तो ये कुछ विचार थे जो गाधीची के थे सत्याग्रह पर और उन्होंने ये भी गहा था कि मनुश्यों से घ्रिणा मत करो किसे करो वो जो हिंसा कर रहे हैं उससे ठीक है और अपने सत्य से उनको विवश कर दो कि वो अच्छे रस्ते पर आ जाएं ये उनकी विचार थे सत्याग्रह के लिए नेक्स आप चलेंगे कि आप से पूछा गया है कि निमनिखित पर अकबार के लिए एक रिपोर्ट लिखी ये एक्जाम में भी आता है तो सबसे पहले आप से पू मार दिया था तो ये कहलाता है आपका जल्यावाला बागत्यागान इसकी डिटेल आप स्क्रीन पर देख रही हैं अगर आप मैं तो चाहूंगे कि आप अपने मन से करें कुशन क्योंकि जितना आप अपने मन से सर्च करके करेंगे या फिर बुक्स से करेंगे तो आपको उ हमेशा ध्यान में रहती है कि जल्यावाला बागत्यागान हर किसी को पता रहता है है ना तो ऐसा ना हो कि हम स्टूडेंट है फिर भी हमें नहीं पता है तो इन चीजों को बिलकुल अच्छे से आप नोट भी बना लेंगे और उनको अपने दिमाग में हमेशा रखेंगे ठ इसमें कोई भी भारतिय नहीं था ठीक है साथ के साथ लोंग थे और वो सारे क्या थे अंग्रेज थे ठीक है यह सारे अंग्रेज थे तो उसके बाद भारतियों को लगा कि हमारी बात रखने क्या तो कोई व्यक्ति नहीं है तो इसलिए उन्हों ने इस चीज का विद्रो कि कि लावा भी यह सारी चीजें के नारे लगाए जाते थे ठीक है इसके बाद भारत माता की शावी के बारे में आपसे पूचा गया है जर्मेश से तुलना करनी है उसमें तो स्क्रीन पर आप यह सारी चीजें देख सकते हैं आगे कर